एक अच्छ प्लस फाइव सेकंड लिफ्ट आफ नॉर्माल पिएथिया ल्वन उन बूर्ड प्लस फिप्टीन सेकंड पी एसल विची फिटीन का सफल उठापन और इसके साथ प्रथम भार्तियर् सौर अंतरिक्ष यान निकल चुका है सूर के तेज से विग्यान को प्रकाश करने इसके साथ ही एक और कदम है अंतर ग्रहिया सफर में भारत के उफस्तेते सिद्ध करने का आप देख रहे हैं PSLVC 57 तथम चरंड पूरी तरह सामान्य अपर्गाइब करने सब्सके सब्सके साथ करने अ अ्यारत कर सक्ता हैं जैसा कि निर्दारित है, Ground Lid Strap On को सपरेट कर दिया गया है, और प्रसंद चरंड का निश्पवादन सामान्य है, इस घटना करम में अगला Air Lid Strap On को यान से प्रिथक कर दिया जाएगा, Air Lid Strap On सपरेटेट, जाहां इसकी भी पुष्टी हो गई है, strap-on को सफलतबूर प्रिथक कर दिया गया है we are 100 seconds past the launch time the ground lit and air lit strap-ons have been separated S139 motor still thrusting S139 110 second के प्रजुलन काल के पश्चाथ उसे भी प्रिथक कर दिया गया है दिती ये चरण जो की तरन लुदक पराधारी चरण है इसका प्रजुलन शुरू हो चुका है और वड़तमान में प्रणु दुत पन्न कर रहा है second stage performance normal the launch vehicle is at an altitude of 73 km first stage has been separated second stage has begun its operation and the closed loop guidance has been initiated according to the announcement by range operations director PS2 is developing nominal thrust PS2 एक ताले स्टन के तरल नुदक पर अधारी चरण है इसमें विकास इंचन द्वारा आट्सो किलो नुटन का प्रणु दुत पन्न होता है और इसका प्रजुलन का लगबग 150 सेकंड का होगा द्वारा आट विकमार नुटन के लगपरता अधारी सिगन्स के अधारा आटन के अनुटान के लाडन के वीचाई एक्सो शाय किलोमीटर तथा हसा पक्षिगती तीन किलोमेटर प्रती सेकंड the velocity addition in PS2 regime is going to be from 2 km per second to 4.9 km per second the payload fairing covering the Aditya L1 spacecraft has been separated the current altitude of the launch vehicle is 118 km relative velocity exceeding 3.8 km per second यान अब गने वाता वरंड से बाहर जा चुका है इसलिए उश्मा कवच की जरूरत नहीं रह जाती है और इसकारण इसे यान से प्रितक कर दिया जाता है इसकारण से पर्फॉर्मान से नॉर्मल दितिये चरण वर्तमान में प्रणो दुत्पन करता हुआ और यान पूरी तरह सावान प्रदर्शन करता हुआ अपने अनुमानित पत की ओर बढ़ रहा है दितिये चरण को भी सफलता पूर्मान से प्रितक कर दिया गया है उसके प्रजोलन काल समाप होने पर और दितिये चरण जो की ठोस नोदक पर आधारी चरण है इसका प्रजोलन शुरू हो चुका है प्रजोलन काल एक सो सत्रा दिशमलो साथ सेकंड का होगा इस दौरान या दो सो चालेस किलो न्यूटन का प्रणोध उत्पन करेगा वर्तमान में यान की उचाई एक सो चौतिस किलो मेटर तथा साथेक्ष गती पांच दशमलो नौ छे किलो मेटर प्रति सेकंड जैसा कि हम जानते हैं PSLV सबसे विश्वस नियर रॉकेट रहा है इस रोका वैसा ही प्रदर्शन करता हुआ एक और मिशन PSLV C57 का लगए एक बड्तमाशन का प्रति सेकंड़ा और मिशन सेकंड़।